नमस्कार, मैं हूं gopalbahuguna। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel uttrakhandhimalayavlog में। फ्रेंड्स, सुबह के सात बज रहे हैं और हम कर रहे हैं अपने न्यू ब्लॉग की शुरुआत कुछ इस तरह से। फ्रेंड्स, वीडियो देखने से पहले आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और प्यारा सा कमेंट भी करें, लेकिन सब्सक्राइब जरूर करें। तो फ्रेंड्स, इस समय मैं अपने पॉली हाउस ऑर्गेनिक फार्म में हूं और यहां पर मैंने एक प्रयोग किया था, क्योंकि मैं तीन चार साल से लगातार एक प्रयोग करता आ रहा हूं, लेकिन असफल हो रहा था और अब की बार कुछ आस बंधी हुई है। तो आप देख सकते हैं, ये जो मैंने प्रयोग किया था ये कीवी के पौधों के ऊपर किया था, क्योंकि मैं लगातार यहाँ पर हर साल कुछ कीवी की कटिंग लगाता हूँ, लेकिन कुछ समय तक तो वो उसमें बर्स आती हैं, लेकिन कुछ समय बाद वो सूख जाती हैं। लेकिन अब की बार मैं यहाँ पर जो मेरा प्रयोग था लगातार तीन चार साल से चल रहा था वो सफल हो चुका है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ज़्यादा तो नहीं है, लेकिन पाँच सात कीवी की कटिंग हमने यहाँ पे लगाई थी और वो प्रॉपर यहाँ पर सफल हो चुकी हैं। तो आज हम इन कीवी की जो कटिंग है उनको निकाल रहे हैं और फिर हम उनको अपने खेत में लगाने जा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं मेरे पॉली हाउस में कि किस तरह से मैं मैंने ये कटिंग लगाई थी और किस तरह से ये ग्रो हो चुकी हैं और आज हम इनको निकालने जा रहे हैं। तो आप बने रहिए, वीडियो को भी देखते रहिए लास्ट तक, और यदि इस चैनल में आप नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी करते रहें। तो फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं ये कीवी के पेड़ हैं और यहाँ पर मैंने कटिंग लगाई थी पिछले साल, और आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पौधा बनकर तैयार हो चुका है। और इस तरह से अभी छोटे-छोटे पौधे भी हैं। ये लग तो बहुत छोटा रहा है, लेकिन इसकी जड़ काफ़ी नीचे तक चली गई है और आज हम इनको निकालने जा रहे हैं। तो ये देख सकते हैं यहाँ पर ये सारा उस कोने तक आप देख सकते हैं, और ये तकरीबन सात पेड़ हैं। इस तरफ आप देख सकते हैं ये मेल पेड़ हैं और मेल ज़्यादा नहीं है, लेकिन जिस हिसाब से मैंने यहाँ पे सात पेड़ ये कीवी के लगा रखे थे उस हिसाब से चार पांच पेड़ यहाँ पर मेल के तैयार हो चुके हैं और इन सात पेड़ों के लिए पोलिनाइजेशन के लिए वो काफ़ी हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर, और काफ़ी लगाई थी लेकिन कुछ देख सकते हैं आपको सूख गई है, लेकिन आठ दस पेड़ हमारे यहाँ पे सफल हो चुके हैं। तो ये मेरे लिए काफ़ी उपलब्धि है। ये देख सकते हैं यहाँ पर।
तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये कीवी के पेड़ हैं और किस तरह से हम आज इनको निकाल रहे हैं और फिर दूसरे खेत में लगाएंगे, वो भी आपको दिखाएंगे। तो देख सकते हैं पहले से हमने इसकी जड़ों के आसपास मिट्टी हटा रखी है। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे, और इस तरह से बहुत गहरी इनकी जड़ें हैं और इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं ये इस तरह की ये जड़ें, ये देख सकते हैं आप यहाँ पे ये कीवी का पेड़ बिल्कुल तैयार हो चुका है और इसकी बर्स है, काफ़ी लंबी बर्स है और जड़ें भी आप देख सकते हैं इस तरह की इनमें जड़ें तैयार हो चुकी हैं और काफ़ी स्वस्थ प्लांट है, ये देख सकते हैं। देख सकते हैं इसकी जड़, हालांकि इसमें बर्स कम है लेकिन आप जड़ देख सकते हैं कितनी लंबी है। और ये तीसरा पेड़ है, ये देख सकते हैं इनमें की जड़ें, काफ़ी स्वस्थ पौधे हैं। फ्रेंड्स, हम अपने कीवी के पौधे अपने फार्म से निकाल चुके हैं। तो ये आप देख सकते हैं ये जो पौधे हैं ये फीमेल हैं और फीमेल पौधे मेरे पास एक दो तीन चार पाँच पौधे हैं, ये देख सकते हैं आप, और बड़े स्वस्थ पौधे हैं। और ये मेल के तीन पौधे, मेल के तीन पौधे हैं, ये देख सकते हैं एक दो और तीन पौधे। इसमें जड़ काफ़ी कम है और मेल पौधे थे उनकी सफलता का जो रेशियो है बहुत कम था, जबकि जो फीमेल पौधे हैं उनका सफलता का रेशियो काफ़ी अच्छा था। तो ये आप देख सकते हैं इस तरह से। और इसको तीन या चार साल तक मैं लगातार इनको लगा रहा था, लेकिन सफल नहीं हो पा रहा था। लेकिन अब के बार मैं सफल हो चुका हूँ और सफल इसलिए हो पाया हूँ क्योंकि मैं समझ गया हूँ कि कीवी के पौधे में नमी ज़रूर होनी चाहिए, लेकिन वाटर लॉगिंग नहीं होनी चाहिए, पानी नहीं रुकना चाहिए और मिट्टी में थोड़ी बहुत रेत भी होनी चाहिए और मिट्टी भुरभुरी होनी चाहिए और थोड़ा थोड़ा नमी, सिंचाई बहुत कम होनी चाहिए और सिंचाई ऐसी हो कि इनकी जड़ों में पानी न रुके। यदि ऐसा आप करते हैं तो निश्चित ही आपको कीवी की कटिंग लगाने में सफलता मिलेगी। तो ये आप देख सकते हैं बड़े स्वस्थ पौधे। तो फ्रेंड्स, हम पॉली हाउस में अपने कीवी के पेड़ वहाँ से निकाल के ले आए हैं और अब हम ये देख सकते हैं ये खेत है हमारा पीछे, हम यहाँ पे उनको लगा रहे हैं प्रॉपर। तो आप देख सकते हैं खेत को बिल्कुल नज़दीक से। ये देख सकते हैं मिसेस अनीता जी यहाँ पर पेड़ लगाने के लिए गड्ढा तैयार कर रही हैं फावड़े से। और ये खेत है, ये देख सकते हैं आप में, इसमें पहले हमने सेब के पेड़ भी लगाए थे और अब देख सक देख सकते हैं बीच बीच में हम कीवी के पेड़ यहाँ पे लगा देंगे। और ये काफ़ी लंबा खेत है और सात आठ पेड़ इसमें आसा आराम से लग जाएंगे।
तो फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं इस खेत में हम कीवी लगाने के लिए गड्ढा तैयार कर रहे हैं और आज ही हम सात आठ पेड़ यहाँ पे लगा देंगे। ये देख सकते हैं आप इस तरह से गड्ढा कर रहे हैं बस। और फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं आप नीचे खेत में ये मैंने कीवी के लिए गड्ढा कर दिया है। ये परछाई भी आ रही है और परछाई की वजह से गड्ढा साफ नहीं दिखाई दे रहा है। बस अब तो परछाई साथ दे रही है, क्योंकि सच बोलते बोलते सभी ने साथ छोड़ दिया है, अब केवल परछाई साथ में है। तो ये देख सकते हैं ये गड्ढा, और अभी आधा फीट ये और होगा और फिर इसमें हम जैविक खाद मिला के फिर इसको बंद करके फिर इसमें पेड़ लगा देंगे। तो ये देख सकते हैं इस तरह से हम गड्ढा कर रहे हैं यहाँ पे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने गोबर की ये जो जैविक खाद तैयार कर रखी थी वो यहाँ पे हमने देख सकते हैं ये बिल्कुल इसका चूरा बना दिया है। ये देख सकते हैं आप बिल्कुल इस तरह से। और अब हम इसको इस तरह से ये गड्ढे में डाल रहे हैं। ये देख सकते हैं इसको इस तरह से हम प्रॉपर भर देते हैं और एक पेड़ के लिए इतनी ये जैविक खाद पर्याप्त है। ये देख सकते हैं। और इस तरह से हम इसको पूरा गड्ढे में भर रहे हैं। और इस तरह से हमने ये आप देख सकते हैं। और इसमें थोड़ा मिट्टी भी हम इसमें डाल देते हैं इस तरह से, ताकि मिट्टी और गोबर प्रॉपर मिक्स हो जाए। इस तरह से जो मिट्टी हमने गड्ढे से निकाली थी वो इसी में भर दी है इस तरह से, ये आप देख सकते हैं। और प्रॉपर और बड़े प्यार से यदि हम इस पेड़ को लगाएंगे तो निश्चित ही ये पेड़ बहुत अच्छे ढंग से यहाँ पे ग्रो होगा, क्योंकि पेड़ पौधों को भी प्यार की आवश्यकता होती है। ये देख सकते हैं यहाँ पे हमने इस तरह से इसको प्रॉपर यहाँ पर ये मिक्स कर लिया है। और अब ये गड्ढा भर के अब हम इसमें पेड़ लगाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं ये कीवी का पौधा यहाँ पे तैयार है। और अब हमने जो गड्ढा इसमें कर रखा था इसकी मिट्टी निकाल के ये प्रॉपर हमने यहाँ से मिट्टी निकाल के इसको इस तरह से यहाँ पर इसकी जड़ों को सीधा रखना होता है। और इस तरह से हम फिर इसमें मिट्टी भर लेते हैं। ये आप देख सकते हैं इसको प्रॉपर हम यहाँ पे लगा चुके हैं। और इसको चारों तरफ फिर थाला बनाना होता है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर।
और ये मिट्टी फिर इस, इसमें अच्छी तरह से पेड़ के ऊपर चढ़ा के और फिर इसको पैर से अच्छी तरह से दबा देना है ताकि ये मिट्टी टाइट हो जाए इस तरह से। और आप देख सकते हैं ये पेड़ बिल्कुल लग चुका है यहाँ पे। और कल इसमें पानी डालेंगे, आज पानी नहीं डालना होता है क्योंकि काफ़ी नमी है। और ये देख सकते हैं यहाँ पे ये प्रॉपर ये पेड़ यहाँ पे लग चुका है, देख सकते हैं। फ्रेंड्स, सुबह से लगातार सात बजे से हम अपने पॉली हाउस और अपने खेत में काम कर रहे हैं। और जैसा कि अभी आपने देखा कि हमने किस तरह से कीवी उगाई और फिर उसके बाद कीवी अपने खेत में लगाई और तकरीबन ये आठ दस पौधे हम लगा चुके हैं प्रॉपर अपने खेत में। और आप देख सकते हैं किस प्रकार से हमने कीवी को लगाया और सुबह पूरा आधा दिन हमारा इसमें लग गया है और काफ़ी मेहनत और काफ़ी गहरे गड्ढे हमें करने पड़े, तो ये आप देख सकते हैं। और अब हम सिंचाई भी करेंगे। तो इस प्रकार से ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ये प्रॉपर यहाँ पे लगा चुके हैं हम कीवी के प्लांट को। और इस तरफ भी आप देख सकते हैं ये भी प्रॉपर लग चुका है। और ये देख सकते हैं ये तीसरा पेड़ है यहाँ पे प्रॉपर लग चुका है। और ये बीच की लाइन में हमने यहाँ पर देख सकते हैं ये हमने यहाँ पर मेल को लगाया है, ये देख सकते हैं ये पोलिनाइजेशन का काम करेगा। और इस तरफ सारे ये मेल के पौधे लगे हुए हैं, ये देख सकते हैं आप इस तरफ। तो ये देख सकते हैं सारे खेत में हमने नौ पौधे लगा चुके हैं। और अब हम यहाँ पर सिंचाई करेंगे। ये देख सकते हैं यहाँ पर टंकी का पानी जमा था और इस तरह से यहाँ पे पानी आ रहा है, तो हम सिंचाई कर लेते हैं। और आपको बता दें कि हमने अभी कुछ समय पहले यहाँ पे गुलाब की कटिंग लगाई थी पॉली हाउस में, वो तो प्रॉपर लगी चुकी है, जो पन्नियों के अंदर लगा चुके हैं, लगाई हुई है हमारी। और ये बाहर भी हमने लगाई थी अभी कुछ दिन पहले, तो इनमें भी बरस आनी शुरू हो गई है, ये देख सकते हैं। और बहुत ही अच्छा गुलाब है और इस गुलाब का हमने जो कीमत रखी हुई है वो दो सौ रुपये पर प्लांट है। और एक बार यदि फार्मर इसको लगा देता है तो लगातार इससे वो हज़ारों लाखों कटिंग निकाल सकता है और बहुत ही अच्छा ये गुलाब है। और फ्रेंड्स, अब हम प्लांट्स को पानी देने जा रहे हैं और ये आप देख सकते हैं इस तरह से हम इसको पानी दे रहे हैं। पहले सोचा था कि कल पानी देंगे, लेकिन धूप बड़ी तेज़ हो रही है, इसलिए इसमें पानी डाल देते हैं।
और इसमें तकरीबन चार पाँच लीटर एक पौधे को पानी देना होता है। और ये प्रॉपर हम इसको पानी दे चुके हैं। अभी आठ प्लांट पानी देने के लिए बाकी हैं, उनमें भी पानी डालेंगे। और इस तरह से हमने यह सारे प्लांटों को पानी दे दिया है। यह आप देख सकते हैं यहाँ पर। नमस्कार, आज के ब्लॉग में इतना ही। कल फिर मिलते हैं एक नए ब्लॉग के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए सादर प्रणाम। जय भारत, जय उत्तराखंड।